यहाँ तो टोपी देख के जो है इंसाफ होता है। आपकी टोपी कैसी है? भगवा है तो इंसाफ मिलेगा, भगवा नहीं है तो नहीं मिलेगा। और जितने इनके विरोधी हैं, जितने इनके सवाल करने वाले लोग हैं, मैं तो कह रहा हूँ सवाल से डरते हैं। ये कोई मजबूत सरकार का प्रतीक नहीं है कि काम टीचर, एक्टिविस्ट, स्टूडेंट जो सवाल खड़े कर रहा है उसको आप दमन करिए, उसको जेल में डालिए। ये तो कायरता का प्रतीक है। आप बहस कीजिए ना, क्यों नहीं अडानी पे बहस होगी, क्यों नहीं डिग्री पे बहस होगी, क्यों नहीं आपके राष्ट्रवाद पे बहस होगी? और इनके सौ संगठन है, जितने साधु लोग धर्म संसद लगा रहे हैं और हिंदू राष्ट्र बनाएंगे तो सब BJP RSS वाला इन साधुओं से कहलवाता है और धीरे धीरे माहौल बनाने की कोशिश करता है। ये हिंदू राष्ट्र नहीं है, हिंदू कोट एंड कोट, यह ब्रह्म राष्ट्र बनेगा, यह वर्ण व्यवस्था वाला राष्ट्र बनेगा, वो राष्ट्र है, वो हम लोग समझाने आ रहे हैं। और जो कह रहे हैं कि वाकई इनके एजेंडा में हिंदू राष्ट्र बनाना है, लेकिन शायद इनको ये पता नहीं है कि इक्कीसवीं सदी है, ग्लोबल वर्ल्ड है, पूरे दुनिया में जो है इनकी बेइज्जती हो रही है। जिस तरह की एट्रोसिटीज और वायलेंस हो रहे हैं, जिस तरह के केसेज आ रहे हैं, ग्लोबल वर्ल्ड में कहीं का न्यूज़ कहीं छपता है जी? क्योंकि इनका इतिहास थोड़ा हम जानते हैं कि जो लोग माफ़ी को भी स्ट्रेटजी बता देते हैं, माफ़ीनामे को भी स्ट्रेटजी बताते हैं, उनसे क्या अपेक्षा आप करेंगे? या वामपंथ की दर्शन को छोड़ दीजिए, जो इनसे डिसएग्री करेगा, सोच लीजिए, जो डिसएग्री करेगा उनको भी ये खाक में मिला देंगे। अब उसका एग्जाम्पल और कोई नहीं दे रहा हूँ मैं, एग्जाम्पल दे रहा हूँ लाल कृष्ण आडवाणी। लाल कृष्ण आडवाणी जाके खाली पाकिस्तान में बोल दिए कि जिन्ना सेकुलर थे, RSS ने उनको कहाँ से कहाँ मिला के रख दिया, प्रधानमंत्री बनने नहीं दिया और एकदम साइड लाइन करके छोड़ दिया। इनके अपने लोग, इनके सवर्ण समाज के लोग ही अगर इनसे डिसएग्री कर जाए, डिसएग्री कर जाएं तो उनको भी नहीं छोड़ते, उनको भी जेल में डाल देते हैं।
का माहौल देश में बना है कि यदि नक्सलाइट मूवमेंट से ओबीसी समाज की या यदि आप डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर की आवाज़ उठाओगे तो आपको लेफ्टिस्ट समझा जाता है। और जिस प्रकार का लव जिहाद का माहौल उठा के समाज में पोलराइजेशन का जो पोलराइजेशन महाराष्ट्र में बढ़ा है, उस बारे में आप क्या बताओगे सर?
महाराष्ट्र के देश के बहुत सारे हिस्सों में बढ़ा है और मुझे इसमें कोई अटपटा नहीं लग रहा है। और इसलिए नहीं लग रहा है कि जो केंद्र में जो हुकूमत में है सरकार BJP, backed by RSS and hundred more organisations, कि उनकी संविधान में और संवैधानिक वैल्यूज़ में उनकी आस्था ही नहीं थी। संविधान को नहीं मानने वाले लोग हैं, अंबेडकर की मूर्ति जलाने वाले लोग हैं, पुतले फाड़ने वाले लोग हैं। तो जब इनकी आस्था ही नहीं थी संविधान में, तो मैं तो इतिहास का छात्र हूँ, मुझे पता था कि ये क्या करेंगे। ये बाकी आप छोड़ दीजिए, दलित बैकवर्ड और ट्राइबल के इश्यूज़ को छोड़ दीजिए या वामपंथ की दर्शन को छोड़ दीजिए, जो इनसे डिसएग्री करेगा, सोच लीजिए, जो डिसएग्री करेगा उनको भी ये खाक में मिला देंगे। अब उसका एग्जाम्पल और कोई नहीं दे रहा हूँ मैं, एग्जाम्पल दे रहा हूँ लाल कृष्ण आडवाणी। लाल कृष्ण आडवाणी जाके खाली पाकिस्तान में बोल दिए कि जिन्ना सेकुलर थे, rss ने उनको कहाँ से कहाँ मिला के रख दिया, प्रधानमंत्री बनने नहीं दिया और एकदम साइड लाइन करके छोड़ दिया। इनके अपने लोग, इनके सवर्ण समाज के लोग ही अगर इनसे डिसएग्री कर जाए, डिसएग्री कर जाएं तो उनको भी नहीं छोड़ते, उनको भी जेल में डाल देते हैं। तो जब देश में ये हालात हो, स्थिति हो, तब आप सोचेंगे कि ये डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ हों और प्रजातांत्रिक मूल्यों के साथ ये बात करेंगे, काम करेंगे, तो ये तो समझिए उसी तरीके से है जैसे बिल्ली कबूतर रेत में अपनी आंखें छुपा ले सोचे बिल्ली नहीं खाएगी। वो तो हमें दिख रहा है ना, बाकी पॉलिटिशियन को दिखे या ना दिखे। अब पॉलिटिशियन सबको भी एहसास होने लगा है, क्योंकि इनका इतिहास थोड़ा हम जानते हैं कि जो लोग माफ़ी को भी स्ट्रेटजी बता देते हैं, माफ़ीनामे को भी स्ट्रेटजी बताते हैं, उनसे क्या अपेक्षा आप करेंगे?
आप क्या बताएंगे? कालीचरण महाराज और बागेश्वरी बोलते 2024 में ये हिंदू राष्ट्र घोषित करेंगे, आप उनके खिलाफ हो कि साथ में हो आप?
इसके साथ भी एक प्रश्न ऐसी है कि सावरकर बोल रहे हैं कि हिंदुत्ववादी हमारे दैवत है, हमारे भगवान है।
हाँ,
इस प्रकार का बयान महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे कर रहे हैं, आप क्या बयान करेंगे?
ऐसा है, ऐसा है, जब जब सत्ता में रहते हैं ना तो ये लोग बहुत बिलबिलाते हैं, बहुत गरजते हैं, और इनके सौ संगठन है, जितने साधु लोग धर्म संसद लगा रहे हैं और हिंदू राष्ट्र बनाएंगे तो सब BJP rss वाला इन साधुओं से कहलवाता है और धीरे-धीरे माहौल बनाने की कोशिश करता है। ये हिंदू राष्ट्र नहीं है, हिंदू कोट एंड कोट, ये ब्रह्म राष्ट्र बनेगा, ये वर्ण व्यवस्था वाला राष्ट्र बनेगा, वो राष्ट्र है, वो हम लोग समझाने आ रहे हैं। और जो कह रहे हैं कि वाकई इनके एजेंडा में हिंदू राष्ट्र बनाना है, लेकिन शायद इनको ये पता नहीं है कि इक्कीसवीं सदी है, ग्लोबल वर्ल्ड है, पूरे दुनिया में जो है इनकी बेइज्जती हो रही है, जिस तरह की एट्रोसिटीज और वायलेंस हो रहे हैं, जिस तरह के केसेस आ रहे हैं, ग्लोबल वर्ल्ड में कहीं का न्यूज़ कहीं छपता है जी? आपने नहीं देखा कि मैं, मेरी गिरफ्तारी हो गई। अभी चार दिन पहले मुझे लंदन के लिए वीज़ा जाना था, वीज़ा लेना था, सारे कोर्ट से ऑर्डर लेके सब कुछ मैंने डाल दिया, और तब भी दिल्ली पुलिस ने ब्रिटिश हाई कमीशन के रिक्वेस्ट को रिस्पॉन्ड ही नहीं किया, क्लैरिफाई नहीं किया मेरा केस कहाँ पर है। तो ये दिल्ली पुलिस किसके अंडर में काम करती है? होम मिनिस्ट्री के अंडर काम करती है ना। तो सब इंस्पेक्टर की इतनी हिम्मत हो गई कि British high commission Delhi police अगर उसको करे, इंक्वायरी के लिए भेजे तो नहीं करे। तो ये तो ऐसे लोग हैं जो हम जैसे आम एक्टिविस्ट से डरते हैं, इनकी बहादुरी और ताकत का प्रतीक नहीं है।
केजरीवाल के बारे में आप का, क्या कहेंगे?
अब हर एक, एक, एक भाई तो सबको जेल में क्या घोटाला है वो तो बाद में आएगा ना, अभी रिपोर्ट आया है क्या, अब क्या है नहीं वो एजेंसी काम करेगी।
मनीष सिसोदिया जेल में शिक्षा घोटाला किए बोलते।
लेकिन ये तो जितने ईडी इनकम टैक्स वाले लोग जो है सिर्फ विरोधियों का घर ही क्यों पहचानते हैं, ये सवाल है ना।
न्याय हो, इंक्वायरी जांच हो, लेकिन चेहरा देखकर न हो। अभी यहाँ पर मैं आया हूँ और डॉक्टर अंबेडकर ने जो भाषण दिया है उसी भाषण पर चर्चा करने वाला हूँ। कहते हैं कि इंग्लैंड में अगर कंजर्वेटिव पार्टी भी सत्ता में रहे और लिबरल पार्टी जो है उनके लोग भी काम कराने जाए तो वहाँ भेदभाव नहीं होता है। यहाँ तो टोपी देख के जो है इंसाफ होता है। आपकी टोपी कैसी है, भगवा है तो इंसाफ मिलेगा, भगवा नहीं है तो नहीं मिलेगा। और जितने इनके विरोधी हैं, जितने इनके सवाल करने वाले लोग हैं, मैं तो कह रहा हूँ सवाल से डरते हैं। ये कोई मजबूत सरकार का प्रतीक नहीं है कि काम टीचर, एक्टिविस्ट, स्टूडेंट जो सवाल खड़े कर रहा है उसको आप दमन करिए, उसको जेल में डालिए। ये तो कायरता का प्रतीक है। आप बहस कीजिए ना, क्यों नहीं अडानी पे बहस होगी, क्यों नहीं डिग्री पे बहस होगी, क्यों नहीं आपके राष्ट्रवाद पे बहस होगी?
कामनी आपका कहना है कि नरेंद्र मोदी की डिग्री जो बोगस है क्या, आप बताइए।
नहीं नहीं, बोगस है कि नहीं है तो अच्छा है तो दिखा देना, फिर दिखा दें, क्या दिक्कत। अगर इसमें बहस हो रही है, आपने अगर इलेक्शन कमीशन में डाला है उस डिग्री को, तो डिग्री दिखाने में क्या हर्जा है? डिग्री मांगने वाले पर जुर्माना लगेगा। तो ये ट्रांसपेरेंसी है, कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी है? No, absolutely not.
Sir last question ऐसी है कि महाराष्ट्र में सभी जिले में लव जिहाद के खिलाफ सभी यात्रा भाजपा शिंदे सरकार में निकाले गए हैं और वो बोल रहे हैं कि लव जिहाद का कायदा महाराष्ट्र में होना चाहिए। आप इस बयान पे कैसे देख रहे हैं?
ऐसा है, सबसे पहले BJP वाले जितने नेता हैं उनके घर में मुस्लिम के यहाँ कहाँ कहाँ शादी हुई है उसका पहले आंकड़ा निकाल लें। जितने नेता हैं, कहाँ कहाँ शादी ब्याह हुआ है मुस्लिम समुदाय में, उनका पहले आंकड़ा निकाल लें, उनकी घर वापसी करा लें, उसके बाद इस पर बहस आगे बढ़ेगी। शुक्रिया, थैंक यू.